Hello friends, welcome back to cut and sew with Sahila. आज हम इस वीडियो में बनाएंगे पर्ल और cotton lace से एक न्यू neck design. तो चलिए शुरू करते हैं। नेक बनाने के लिए मैंने एक बुकरम का पीस लिया हुआ है। इसको मैंने चौड़ाई की तरफ से बीच में से फोल्ड किया हुआ है। इसकी लंबाई तेरह इंच है और इसकी जो चौड़ाई है वो तकरीबन चार इंच है। पहले हम नेक की विड्थ मार्क करेंगे। तो नेक की विड्थ हमारी यहाँ पे रहेगी तीन इंच की और नेक की लेंथ रहेगी साढ़े बारह इंच की। अब ऊपर से हमने जो नेक की विड्थ है वो तीन इंच पे मार्क की थी, लेकिन यहाँ नीचे से हम इसको दो इंच पर मार्क करेंगे। अब इन पॉइंट्स को हम सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद अब हम यहाँ से नीचे से जो हमने दो इंच मार्क किया है और ऊपर हमने जो तीन इंच मार्क किया था वहाँ से इन दोनों पॉइंट्स को हम ज्वाइन करेंगे। अब यहाँ नीचे की तरफ से हमें राउंड वी नेक मार्क करना है। ये देखिए, हल्के हाथों से हम राउंड वी नेक मार्क कर लेंगे। अब हमें इस लाइन से बाहर की तरफ पौना पौना इंच नीचे तक मार्क करना है। ये देखिए, ये मार्किंग हमें नीचे तक ले जानी है। नीचे से हमें राउंड वी में ही मार्क करना है। अब हम इन पॉइंट्स को आपस में ज्वाइन कर लेंगे। ये देखिए, मैंने इनको ज्वाइन कर लिया। अब हम नेक को cutting करेंगे। पहले हम नेक को अंदर की तरफ से कट करेंगे और फिर हम नेक को बाहर की तरफ से कट कर लेंगे। ये देखिए, प्रॉपर अच्छे तरीके से कट करके ये देखिए हमारा नेक रेडी हो गया है। अब हम नेक को फैब्रिक पर स्टिच करके अटैच करेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ नेक को फैब्रिक पर अटैच कर लिया है। अब हम कुर्ती का फ्रंट पैनल लेंगे। कुर्ती के फ्रंट पैनल पर हम नेक की ब्रॉडनेस मार्क करेंगे। यहाँ बीच सेंटर से दोनों तरफ तीन तीन इंच का मार्क लगा लेंगे। फिर नेक को पिन के साथ सिक्योर करके बीच में एक कच्ची सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, बड़े ही हल्के हाथों से आपको बीच सेंटर में एक कच्ची सिलाई लगा लेनी है। अब बुकरम के साइड साइड में स्टिच लगाते हुए हमें पूरे नेक पर स्टिच कर लेना है। अंदर की तरफ से आधा इंच फैब्रिक छोड़ते हुए बाकी का फैब्रिक हम कट कर लेंगे और इसमें छोटे-छोटे हम कट लगा लेंगे। अब नेक को अंदर की तरफ फ्लिप करके इस पर हम कच्ची सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, पूरी गले में हमें कच्ची सिलाई लगा लेनी है। अब हम नेक की डीपनेस मार्क करेंगे। यहाँ पर मैंने नेक की जो डीपनेस है वो साढ़े छः रखी है। आप अपने हिसाब से नेक की डीपनेस कम से ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये देखिए, हमें नेक को नीचे से भी मेज़र करना है। यहाँ पर हमारा साढ़े छः आ रहा है। अब नेक को नीचे से कवर करने के लिए मैंने एक फैब्रिक पट्टी कट की है, जिसकी लंबाई मैंने सोलह रखी है और जिसकी चौड़ाई है वो छः इंच है। और पट्टी के हाफ पोर्शन पर मैंने फ्यूज़ पेपर को प्रेस के साथ चिपका लिया है। अब हम इस पट्टी को फोल्ड करके इसको दोनों तरफ से स्टिच कर लेंगे।
अब इस फैब्रिक पट्टी को नेक के नीचे रखते हुए इसको हमें स्टिच करना है। ये देखिए, हमें अपनी नेक की डीपनेस के अकॉर्डिंग इसको पहले सेट कर लेना है। आप इसको पिन से सिक्योर कर लीजिए। अब हमें पूरे नेक पर स्टिच लगाकर इसको तैयार कर लेना है। ये देखिए, हमारा नेक रेडी हो गया है। अभी मैंने एक cotton lace ली है। इस लेस को आपको नेक के किनारे पर रखते हुए बड़े ही हल्के हाथों से स्टिच करना है। अब देखिए, यहाँ पर नेक के बीचों बीच आपको रुक कर अपनी लेस को थोड़ा सा ढीला छोड़ते हुए आगे की तरफ करके इसको स्टिच करना है। ये देखिए, हमने स्टिच कर लिया है लेस को। अब हम लेस की दूसरी तरफ भी इसको अच्छी तरह से बैठाने के लिए इस पर एक स्टिच लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इस नेक की लुक को और एनहेंस करने के लिए मैंने इस पर pearls को यूज़ किया है। ये pearls आप ग्लू की हेल्प से या फिर सुई धागे की हेल्प से भी आप यहाँ पर स्टिच कर सकते हैं। ये देखिए, हमारा neck design बनकर बिल्कुल तैयार है। ये neck design आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इसी तरह की नई वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।